यू तो यूपी में हर रोड जगह जगह बुल्डोजर चलने की ख़बर खूब आती है, हम आपको बताते हैं, आप देखते भी हैं, हम आप यहाओ के एक्शन की लिस्ट बनाएंगे, तो पन्ने 500 जो है न वो भर जाएंगे और एक कॉपी बन करके तयार हो जाएगी, लेकिन अभी कुछ लोग हैं जो राजनीती के आड में हैं, बिल्कुल जो राजनीती के आड में बुल्डोजर के आक्शन से चुपे हैं, उनमें से एक नाम मेरट से बाजपा नेता ब्रस्टा चार का खुलासा इनके लिए हुआ है, चौधरी विकुरांत ने अवैत तरीके से कॉ वंटन हुआ था और वहाँ बना कॉंपलेक्स उसकी कई दुकाने बेची, कई दुकानों को बेचने की तयारी और अब भाजपा किसान मोचा का जिला मामंतरी विकुरांत के इस प्रॉपर्टी का खुलासा हुआ है, तो देखें मेरट से बड़ी खबार भाजपा नेता पर यहां सिक्षा का मंदिर बनाएंगे, बच्चों की पड़ाई होगी, लेकिन व्यापार शुरू हो गया, यहां पर कॉंपलेक्स बनाया गया, ना सिर्फ बनाया गया, देखें, उसकी कई दुकाने बेच दी गई है, कई दुकाने बेची जानी है, और यह सब कुछ होता रह चौधरी विक्रांत, यह सिर्फ नाम या कोई शक्स नहीं है, बलकि सेटिंग बाजी का एक ऐसा नमूना है, जो आए दिन सामने आता है, चौधरी विक्रांत की चर्चा मेरट में अक्सर होती है, लेकिन अब लखनव तक यह नाम गूज रहा है, क्योंकि बाजबा किसान ब पूरा का पूरा कॉम्पलेक्स और यहां देखें कि यहां शिक्षन संस्थान बनाया जाना था, अधिकारी चुप रहे, पॉम्पलेक्स बनता चला गी जा, इस साल पहले जो यह जमीन है, यह मेरट विकास प्राधिकर्ण ने जो निलाम की थी, वो शिक्षन संस्थान बनाने के लिए इसका ऐलाटमेंट क होते रहे, शिव के नाम पर भाजपानिता का शातिर खे, शिव को नाम दिया गया है, शिवा मार्केट और मार्केट पूरी तरीके से अवैध है, चुकि मैं फिर आपको बताना चाओंगा, कि शिक्षन संस्थान ही यहां पर बन सकता था, चुकि जब ले आउट बनाय जात है, तो उस ले आउट में यह जमीन शिक्षन संस्थान के लिए छोड़ दी गई थी, व्रश्टाचार की बुनियाद पर चौधरी विक्रांत की चाला की, मेरट विकास प्राधिकरण के अफसरों से आप देखिए, सेटिंग गेटिंग का क्या खेल खेला गया, कि यह जमीन किसान मोर्चा के जो जिला महामंत्री है, चौधरी विक्रांत, उनका ये कॉंप्लेक्स है, बड़ा रसूक रखते हैं, और उसी रसूक की बदौलत आप देखिए, कि जहां छोटे बड़े अवैद निर्माणों पर बुल्डोजर कर रचता रहता है, लेकिन आप ये देख नक्षा पास नहीं कराए गया, क्योंकि नियम के अनुसार कोई नक्षा पास ही नहीं हो सकता, इसलिए यहां सेटिंग गेटिंग का मेरेट विकास प्राधिकन के अफसरों ने खेल खेला, और उसके बाद ये देखे कि जो पूरा कॉंप्लेक्स है, वो यहां पर बनकर तया काई सालों से चालाकी करते चला आ रहा है, उसकी एक यक और काली कहानी आज हम आपके सामने बड़ी डिटेल से रखेंगे, पूरे मामले में अधिकारियों की भूमिकाँ सबसे जादा संथे के दारे में है, क्योंकि साल दर साल, चॉदरी विकरान्त, अधिकारियों को सैट करता चला गया और अपना अवैद कारुबार बढ़ाता चला गया ऐसा भी नहीं था कि चौधरी विक्रांत की करतूत के बारे बें किसी को पता नहीं था यह कॉंपलेक्स क्या अंधेरे में बन सकता है पता सबको था लेकिन सभी खामोश थे कोई पैसे के नीचे दब जा रहा झाल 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 पूर्चा के महामंतरी चौधरी विक्रांत का अवैद रूप से बना कॉंपलेक्स मेरट से लखनव तक सुर्खियां बटो रहा है एक एक तस्वीर आप देखे कि मेरट फिकास प्राधिकरांत के अफसरों ने किस तरीके से ब्रश्टा चार की चाश्री में डूबी कलम से इस अवैद कॉंपलेक्स को आशिरवाद दिया और जिसका नतीजा ये हुआ कि ये अवैद कॉंपलेक्स दढ़ाधर बनता चला गया नोटिस का खेल खेला जाता रहा लेकिन इस अवैद कॉंपलेक्स को रोखने के हिम्मत कोई नहीं जुटा पाया सबसे बड़ी बात आप ये देखे कि ये बिना नक्षे के बना हुआ वैद कॉंपलेक्स है चुकि नक्षा इसका पास इसलिए नहीं हो सकता था चुकि ये जो जगा है वो शिक्षन संस्थान के नाम पर आवंटित की गई थी और यहाँ पर शिक्षन संस्थान ही बन सकता था लेकिन नियम काईदे कानून ताक पर रख दिये गए चुकि जब भरष्टाचार होता है और मेरेट विकास प्राधिकरण के अफसर जब आखे मूंद लेते हैं तो इसी तरीके से जो अवैद निर्बान है अवैद कॉंपलेक्स बन जाते हैं सब कुछ बन गया लेकिन किसी की नजर तक नहीं पड़ी या नजर पड़ी फिर भी कोई कारवाई नहीं हुए क्योंकि एक छोटा सा आवैद काम शुरू हो जाए तो पुलिस से लेकर मेरेट विकास प्राधिकरण के अधिकारी बहाँ पहुँच जाते हैं लेकिन यहां ब्रश्टाचार की एक-एक इट इतमिनान से जुड़ती रही और सब सोते रहे मेरेट विकास प्राधिकरण के जो अधिकारी है वो जानबूच का रंजान बने रहे जोकी सैटिंग गैटिंग का खेल खेला गया था क्या ऐसे मेरेट विकास प्राधिकरण के लापरवा अफसरों पर भी क्या सक्ट एक्षन होगा ये भी अपने आप में देखने वाली बात होगी लेकिन देखना ये होगा कि आखिर नियम काईदे कानून ताक पर रखकर बीजेपी नेता का जो ये अवैद कॉंप्लेक्स बना दिया गया किस-किस-किस में मिली भगत रही, किस-किस लोगों ने नियम काईदे कानुन ताक पर रखे तो ये अपने आप में देखने वाली बात होगी लेकिन मेरट से लखना उता किये मामला गूंज रहा है जिस चौधरी विकरांत ने सिक्षन संस्थान के नाम पर ये जमीन ली वो भाजपा किसान मोर्चा का जिला महमंत्री है लेकिन इसे नेता नगरी का रसुक कहिए या पैसे का खेल चालाक चौधरी ने पूरे मेरट विकास प्राधिकरण और पुलिस थाने को ही अपने कदमों में जुका दिया आप कह सकते हैं कि मेरट के भ्रष्ट अपसरों ने ही भाजपा नेता का या वैद कॉम्पलेक्स खड़ा करवा दिया क्योंकि भ्रष्ट अचार के आगे प्राधिकरण के काईदे कानून सिमट कर रह गए पहले मिली भगत करके ये भ्रष्ट कॉम्पलेक्स खड़ा किया और नाम रख दिया शिव मारक के मतलम नाम रखने में भी शर्म नहीं आई भगवान का नाम और काम बेइमानी का नहीं हमें कुछ मालूम ने क्या वेद है क्या नहीं चौदरी वी क्रांट बहुत चालाग है उसका बनवाया हुआ कॉम्पलेक्स नीचे से उपर तक ब्रष्ट अचार में डूबा है लेकिन अपना रसूक कैसे कायम रखता है उसे आप इन तस्वीरों से समझी बड़े बड़े नेताओं और मंत्रियों के साथ तस्वीरे खिचवाता है फिर सत्ता की हनक दिखाता है और फिर अधिकारियों से मिली भगत करके ब्रष्ट अचार की इमारत तान देता है बदले में हर दुकान से 6,000 रुपए हर महीना लेता है जो किराये पर दुकान चला रहे है वो तो बुल्डोजर आते ही छोला उठा कर चल दे ही लेकिन जिन लोगों को 30-40 लाक रुपए में ये दुकान बेच दी गई वो भला क्या करेंगे पता तो ये भी करना हुगा कि चौधरी विकरांत ने प्रादिकरण के कितने अधिकारियों को ब्रष्ट अचार का चड़ावा चड़ाया और सबसे बड़ा सवाल ये है कि इस प्रष्ट लोग पर बुल्डोजर कब पहुचेगा मामला लगातार गुंसता जा रहा है मेरट से लखनव तक गुंस सुनाई दे रही है लेकिन क्या बीजेपी किसान मोर्चा के जिला महमंतरी चौधरी विकरांत के इस अवैद कॉमप्लेक्स पर भी या योगी बाबा का जो बुल्डोजर है वो गरजेगा इस अवैद निर्माल पर क्या सक्त एक्षन होगा जिस तरीके के दावे किये जा रहे है कि अवैद निर्माल करने वालों को किसी कीमत पर बक्षा नहीं जाएगा किसी को भी छोड़ा नहीं जाएगा और जगए जगए बुल्डोजर एक्षन ले रहा है चौधरी विक्रांत की चालाकी पकड़ी गई है अब बारी एक्षन की है लेकिन क्या मेरट में सिर्फ एक ही चौधरी विक्रांत है आपको लग रहा होगा कि आप चौधरी विक्रांत की पूरी कहानी समझ गया तो ऐसा है नहीं अभी आपको चौधरी विक्रांत के बारे में बहुत कुछ समझाना बाकी है चलिए डिटेल से आपको बताते हैं लेकिन उससे पहले आपको इस भाजपानेता के भ्रष्ट लोग की थोड़ी बुलिट लाइन्स या जानकारी है दे देते हैं बाजपानेता का भ्रष्ट लोग है क्या तो सजल सिक्षा संस्थान के नाम पर ये जमीन आवंटत हुई थी जिसके जो पीछे आप कॉंपलेक्स देख रहे हैं इसे लिया गया था कहके कि सजल सिक्षण संस्थान बनाये जाएगा कितना है ये पूरा एरिया तो एरिया है 766.88 वर्ग मीटर ये प्लॉट है जो इसका आकार है इस कुछिस तरीके से है कब हुआ था आवंटित ये भी आपको बताएं 28 अगस 2014 को जमीन को बाटा गया था आवंटित किया गया था और 85,50,000 रुपए में जमीन का आवंटन हुआ था 2019 में सिक्षड संस्थान की जगए ये देख रहे हैं आप कॉंप्लेक्स बनाना चुरू कर दिया गया नक्षा नहीं है बिना नक्षा पास कराए ही अवैद निर्मान चुरू होता क्योंकि सिक्षड संस्थान का नक्षा ये कॉंप्लेक्स से तो मैच करता भी नहीं कॉंप्लेक्स के लिए नक्षा पास कराना मुम्किन कैसे होगा भला एक स्कूल का स्ट्रक्चर और एक कॉंप्लेक्स का स्ट्रक्चर कैसा होता है ये तो कोई भी बता सकता है है ना लेकिन चौधरी विक्रांत ने अधिकारियों के साथ मिल करके कदम कदम पर नियम तोड़े जिन नियमों को फ्रश्टा चार के नीचे कुछला गया वो नियम क्या है वो भी आपको बता है नियम क्या कहता है सिक्षड संस्थान के नाम पर ली गई जमीन पर ये कॉंप्लेक्स गहर कानूनी है आवंटन के बाद लैंड यूज में बदलाव नहीं किया जा सकता है इसलिए जमीन स्कूल की थी कॉंप्लेक्स का नक्षा पास नहीं हो सकता और बिना नक्षे के बना ये कॉंपलेक्स अवयद निर्मान की श्रेणी में आता है जिस पर खुब बुल्डोजर चलते हैं हमने आपको खुब दिखाया है लैंड यूज में बदलाव करने का अधिकार सिर्फ और सिर्फ विकास प्राधीकरण को है लैंड यूज तभी हो सकता है जब तक फ्लोट आवंटित ना हुआ हो दोके बाजी से कॉंपलेक्स बनाने पर करोडो रुपए के राजस्व का नुकसान भी है और उन बच्चों का क्या जिनका भविस से बन सकता था इसकूल में इसक्षर संस्थान में वो पढ़ाई करने के लिए आते लेकिन अभी इसका किराया किसी एक शक्स के पास जाता है किस तरीके से मेरट में ये इतनी बड़ी बिल्डिंग तयार होती है जिसका नक्षा नहीं है जियो जमीन किसी और काम की है और लोगों ने देखा बनते चले गए और दुकाने भी खरीदी दुकान चल रही है समझते हैं हमारे सायोगी सनुष शर्मा का सीधा रुक करते हैं मेरट से मेरट विक्रांत की इस कर्तूत का एक एक पनना सामने आने वाला है सनुष शर्मा जो मेरट में एबिपी गंगा के रिप्रेटर हैं वो हमारे साथ जुड़े हैं तो हम सनुच से यह समझने की कोशिश कर रहे हैं, सनुच यह आज का खेल नहीं, 2019 में यह बनना शुरू हुआ है, कौन-कौन इस दर्मियान अधिकारी थे, जो इसको बनाने के लिए हरी जंडी देते गए, नक्षा नहीं देखा, कैसे आवंटित हुआ यह नहीं देखा, क्या है, यह रही है, यह काहनी जब से यह कॉंपलेक्स बनना शुरू हुआ है, तो इसके जो दाम है, वो काफी कम होते हैं, अब नियम यह कहता है, कि यहाँ पर जो शिक्षन संस्थाने, शिक्षा का मंदिरी बनना चाहिए था, लेकिन रसूक की कहानी और भष्टाचार की कहानी आप देख लिजे, यह है, जो बीजेपी नेता है, चौधरी विक्रांत, यह उनका अवैद कॉंपलेक्स है, कोई नक्षा इसका पास नहीं है, बिना नक्षा पास कराए, आप देखिए किस तरीके से एक, दो, दस, दीस नहीं, बलकि तीस से जादा दुकाने बना दी है, तो नियम काइदे कानून इसी तरीके से पैरों के नीचे कुचल दिये जाते हैं, और ये नियम काइदे कानून कुचलने का और भष्टाचार का, मेरत विकास प्राधिकर्ण के अफसरों के भष्टाचार का, ये बड़ा उधारन आपकी, आप सामने देख सकते हैं, क्या गलत काम कर दिया, लेकिन आप ये देखिए, कि ये 766.888 वर्ग मीटर की जमीन पर जहां, शिक्षन संस्थान शिक्षा का मंदिर बनाया जाना था, इतना बड़ा कॉंप्लेक्स यहां पर बना दिया गया, और मेरत विकास प्राधिकर्ण के अफसर, हाथों पर हाथ ब बचाने के लिए, नोटीस का खेल खेला, यहां पर शुरू में तीन दुकाने बनी थी, और उसके बाद नोटीस दिया गया, कि आप अवैद निर्मार कर रहे हैं, लेकिन तीन से ये 30 दुकाने कब बन गई, किसी को पता नहीं चला, नोटीस का खेल हुआ, उसके बाद फिर लिए कि सील तोड़कर यहां पर काम किया गया, उसके लिए भी थाने में, एफाई आर के लिए एप्लिकेशन दी गई, कि नियम काईदे कानून तोड़कर कैसे जब सील लगा दी गई है, लेकिन देखिए, तमाम काईदे कानून यहां ताक पर रख दिये गए, यह क्या कहता है, नोटिस देने के कितने दिन बाद बुल्डोजर चल जाना चाहिए? और कुछ बिल्डरों का चलना है, यह जमीन शिक्षन संस्थान के नाम पर मेरेट विकास प्रादिकन के अफसरों ने बताई होगी, उसके बाद एक पूरा कोकस बनाके यह जमीन दिला दी गई, और उसके बाद यहां पर जो कॉंपलेक्स है भू बनाना शुरू कर दिया, लेंड यूज चेंज करने का किसी को अधिकार नहीं है, शिक्षन संस्थान था और शिक्षन संस्थान पर शिक्षा का मंदिर बनना था, कॉंपलेक्स कैसे बना दिया गया, मोटी इसमें कहीना कहीं तमाम तरह के आरोप लग रहे हैं कि मोटी बील हुई है, जिसके बाद य कि इसका नक्षा किसी कीमत पर पास नहीं हो सकता, चूकि लेंड यूज चेंज करने का अधिकार नहीं है, जो मेलट विकास प्राधिकरन की अगर हम बात करें, तो जो प्राधिकरन का नियम है, वो ये कहता है, कि जो लेंड यूज चेंज करने का अधिकार है, वो मेलट वि 2019 में प्राधिकरण को परिशान कर दिया था, इसका सबूत अब तक हमने आपको दिखाया, ये रिपोर्ट देखने के बाद आप एकदम समझ जाएंगे, जो सवाल आपके जहन में आ रहा है, वो एकदम क्लियर हो जाएंगे चौधरी विक्रांत के इस भ्रष्ट लोक के गिरने का इंतिजार है, लेकिन अकड़ और सीना जोरी अभी भी बाकी है कौन कौन सी दुकान बेचने और किराय पर देने के लिए खाली हैं, इसका बोर्ड आज भी यहां लटका है मुबाइल नंबर भी दिया है और बैंक से लोन की गारंटी भी दी जा रहे है चालाग चौधरी इतनी सीना जोरी क्यूं कर रहा, इसके कुछ सबूत हम आपको दिखाते है यह मेरट विकास प्राधिकरण की चिठी है, जो 19 जून 2019 को दारवला की क्षत्र देकारी को लिखी गई थी इस चिठी की एक एक बाद चौधरी विक्रांट की हनक की कवाही देती है साथ ही यह भी बताती है कि मेरट विकास प्राधिकरण कितना मजबूर है तीन साल पहले मेरट विकास प्राधिकरण की तरफ से लिखी गई इस चिठी में कहा गया था कि विक्रांट ने बिना नक्षा पास कराए ही जब दुकानों का निर्माण शुरू करा दिया तो उसे सील कर दिया गया था लेकिन सील तोड़कर उस पर दोबारा काम शुरू करवा दिया गया चिठी में ये भी लिखा गया कि 11 जुन 2019 को थाने में तहरीर दी गई था लेकिन मुन्शी ने वो तहरीर प्राप्त नहीं की, आपसा नुरोध है कि तहरीर ले लिजिए और संबंदित कारवाई का आदेश दीजिए यानि मेरेट विकास प्राधीकरण सीओ के सामने गिलगिला रहा था, अपनी व्यथा सुना रहा था, ये बता रहा था कि चौधरी विकरांत का वो कुछ नहीं विगाड़ पा रहा है, मना करने के बावजूद वो मनमानी कर रहा था ये देखिए शिवा मार्केट, पूरी यहां पर एक एक करके दुकाने बनाती जाती रही, नोटीस दिया गया, लेकिन ना तो काम रुखवाया गया, एक बार एफाई यार की बात भी सामने आई थी, लेकिन आप सोचिए कि मेरेट विकास प्राधीकरण के जो अधिकारी है वो सिर्फ नोटीस देने तक सीमित रहे, लेकिन इस अवैद निर्माल को रोकने की हिम्मत कोई नहीं जुटा पाया, पूरा सैटिंग गैटिंग का खेल खेला गया, और अब ये जो कॉम्पलेक्स है, ये पूरी तरीके से सुर्खियों में यहां देखिए कि नियम काहिदे कानून ताक पर रख दिये गया, शिक्षन संस्था नहीं बनाया गया, सैटिंग गैटिंग की गई और अबैद कॉम्पलेक्स बना दिया गया, अब इस अबैद कॉम्पलेक्स पर क्या सक्ट एक्षन होगा, इस पर सब की नजरे टिकी हुई है चौधरी विक्रांथ की अकड़ पहले भी बहुत जादा थी और आज भी बहुत जादा है, चौधरी विक्रांथ नेतानगरी के दम पर पहले भी उड़ता था और आज भी उड़ रहा बहुत कम्भीर सवाल तो ये है कि चौधरी विक्रांथ के मामले में जब प्रादिकरण ने लिखित तहरीर की बात कही और सीओ से शिकायत तक की तब उसके अवैद निर्माण के मामले में पुलिस ने क्या किया सवाल तो ये भी है कि प्राधिकरण क्या इतना कमजोर है कि वो पुलिस के भरोसे बैठा है मेरट से सनुष शर्मा एबीपी गंगा देखे इस रिपोर्ट को देखने के बाद आपके मन में कई सवाल आ रहे होंगे जैसे हमारे मन में भी सवाल उठे जो कि लाजबी है और इनके जवाब मिलना बेहद जरूरी है देखे चालाक चौधरी के कितने मददगार है समझिया पुलिस अधिकारी ने शिकायत पर कोई कारवाई क्यों नहीं की ये बड़ा सवाल है चौधरी प्रशांत ने किसके दम पर ये सील तोड़ा बड़ा सवाल है प्राधिकरन की नियम कायदों की नजर अंदाजी आखिरकार किसने की और अवैद निर्मांड कराने में किन किन अधिकारियों की भूमिका मजबूती से रही ये भी बड़ा सवाल है दूसरी जगहों पर भी इसी तरीके की दांदली भी होती रही ये भी सवाल है और सरकार की जीरो टॉलरेंस मीती को पलीता कौन लगा रहा है कौन लगा सकता है और चौधरी विक्रांत के अवैद निर्मांड पर बुल्डोजर कब पहुँचेगा ये सबसे एहन सवाल है क्योंकि हमने देखा है कि बुल्डोजर का एक्शन ऐसे होता है चाहिए वो बड़ा से बड़ा माफिया हो या फिर छोटा कोई कंस्ट्रक्शन जो इलीगल हो ऐसे में सीधा रुक करते हैं मेरट का हमारे सायोगी सनुझ लगातार ग्राउंड पर मोजी है रपोर्ट दे रहा है वो और उनसे समझते हैं कि अभी नोटेस टू फॉलो नहीं हो रहा है दो अजार उन्नीस का कंस्ट्रक्शन है लेकिन बुल्डोजर नहीं पहुँच पा रहा है मामला कमिशनर के यहां पील में गया जो वीसी का आदेश था उसको बरकरार रखा गया लेकिन फिर शासन से यहां एक चिठी आती है जिसमें यह कहा जाता है कि चौधरी विकरांत को एक बार और सुना जाए उनका यह आरोप था कि उन्हें पूरी तरीके से सुना नहीं गया उनका पक्षन ही रखा गया और जल्द बाजी में जो द्वस्तिकरांत के आदेश है वो दे दिये गए अब इस मामले में 24 तारीक को फैसला होना है चोबिस तारीक को जो यह जो दियेम है धीपक मिला उनपर कारवा हख VC मेरेट विकराज प्राधिकर्ण का भी चार्ड है तो 24 तारीक को जो चौधरी विकरांत है उनको अपना वहां पर पक्ष रखना है और उस पक्ष रखने के आपको विध्यपती निकलबानी पड़ेगी आपको आपतिया लेनी पड़ेंगी तमाम बहुत लंबी प्रक्रिया है और उसके बाद मेरे ट्विकास प्राधिकर्ण लेंड यूज चेंज कर सकता है लेकिन यहाँ पर लेंड यूज चेंज खुद कर दिया गया चुकि यहां संस्थान के लिए जगा ली गई और स्कूल के लिए नक्षा पास हो सकता था लेकिन ऐसा नहीं है आप यह तस्वीर देखिए कि यहां जो यह एक मौकर दिया जाता है कि वह अपना पूर अपक्ष रख सके कल को यह ना कहें कि उसे नहीं सुना गया अब चौधरी विकरांट 24 तारीक को जो कारेबाहग दिया में उनके सामने पेश होंगे अपना पक्ष रखेंगे और उस पक्ष रखने के बाद क्या आगे का निर्णे होगा ये अपने आप देखने वाली बात होगी लेकिन तस्वीर विकरांट से ज इठी लिख करके ये जारी किया था सवाल पूछने पर भी जवाब नहीं मिला था तो बार-बार रोकने के बाद भी विकरांट की मनमानी और सेटिंग लगातार चलती रही यानि विकरांट चौधरी सरकारी सिस्टम को बहुत कमजोर समझता था ये आपने आपको बहुत मजबूत समझता था ये जो वो कुछ भी वो सोचता था क्योंकि सब कुछ सही दिखाए देता उसका किसी ने कुछ बिगारा तो है नहीं उसका कॉंप्लेक्स चल रहा है उसक चौधरी विकरांट की चालाकी का पूरा कच्चा चिठा अब सामने है और उसके काले कारनामे का एक एक अक्षर नंगी आँखों से पढ़ा जा सकता है यह 21 जन्वरी 2022 की चिठी है यानि इसी साल की शुरुवात जो मेरट विकास प्राधिकरण की तरफ से चारी की गई थी यह चिठी थी चालाक चौधरी के कॉंप्लेक्स को गिराने के लिए इस पर साफ साफ लिखा है ध्रस्तिकरण आदेश मेरट विकास प्राधिकरण ने लिखा कि विक्रांत चौधरी ने स्कूल भूखंड के लिए जमीन लीद और अवैद निर्माल करने चिठी में ये भी जिक्र है कि 11 नोमबर 2019 को कारण बताओ नोटिस जारी हुआ पिर 5 पिसंबर 2019 को भी नोटिस जारी हुआ लेकिन ना तो उसने नोटिस का जवाब दिया और ना ही काम करवाना बंद किया। वह आपके सामने ये देखिए। अखरी लाइन में लिखा था जो भी खर्चाए उसे चौधरी विक्रांच से ही वसूल किया जाए। लेकिन ना तो कोई बुल्डोजर कॉंप्लेक्स में पहुंचा और ना ही एक ही उखाडी जा सकते। हर जानावा सुलने की बात तो दूर था क्योंकि चालाग चौधरी फॉरन कोई न कोई तिकडम भिडा लेता था। इस मामले को लेकर सुनवाई के आदेश जारी हुए ही मेरट विकास प्राधिकरण की तारिबाहक वीसी और दीम दीपक मीरा 24 अगस्त को फिर से सुनवाई करें ही। कि यही है कि पहले इसमें अल्रडी एक ओडर हुआ है डिमॉलीशन का उसके अगेंस्ट में इन लोगों ने अपील की थी कमिशनर साब के वहां पे कमिशनर साब ने भी उस ओडर को वीसी साब को अपैल किया जो ततकालीन वीसी थे और उसके बाद इनोंने फिर शाशन में शाशन की अपील में इनके कोई पॉइंट सुने गए और उसके बाद शाशन ने निर्देश दित किया गया वहां से विशेश हैसी साब कि इनकी इन इन पॉइंट्स पे पुने सुनवाई करकर जो भी नियमनसार है इसकी कारवाई करें तो फाइल हमने इनकी जो भी है सुन पर बच निकलेगा या इस बार चालाक चौधरी बुल्डोजर के फेर में फसेगा ये देखना होगा मिरट से सनुच शर्मा एवी बिगंग तो चलिए ये भी समझ लीजे कि चौधरी विकरांत ने पैसे और सियासी ताकत का कितना अच्छा इस्तमाल किया सबसे बड़ा सवाल ये है कि चौधरी की ताकत बढ़ाई किस नी देखें चलाग चौधरी को किस ने ताकत दी जब आप ये सवाल पूछेंगे तो कुछ ऐसे फैक्ट आपको सामने मिलेंगे किस के बल पर अधिकारियों को जुका देता था चौधरी विकरांत बड़ा सवाल है और पुलिस ने किस के दबाव में केस दरजी नहीं किया जो कि होना चाहिए था नोटिस तो जारी हुआ उतके बाद भी जवाब देना ठीक नहीं समझा गया क्या ये आम बात है अधिकारी पूछते रहे लेकिन चौधरी जवाब नहीं दिया चौधरी विक्रांत एक जवाब नहीं देता है किसी भी नोटिस का अधिकारी बुल्डोजर ले जाने की हिम्मत क्यों नहीं जुटा पाए ये तो उनका काम है मेरट में खूब बुल्डोजर चलता है खूब देका हमने और मदद करने वाले अधिकारी भी क्या इस दारे में आएंगे उन पर भी एक्शन होगा ये तमाम सवाल हैं जो कि हमारे आपके सामने हैं जिनका जवाब मिलना ही चाहिए क्योंकि इस कॉंप्लेक्स की जगर पर फूल होना चाहिए था और आए सीधा रुक करते हैं मेरट का हमारे सायोगी सनुसे समझने की कोशिच करते हैं कि ये बड़े सवाल हैं इसे जुड़े हुए चाहा फैक्ट ग्राउंड पर दिखाई दिये मेरट में क्या कुछ दिखाई दिया यह जो बड़े सवाल हमने पूछे हैं कि आखिरकार किसी अधिकारी ने हिम्मत नहीं की नोटिस का जवाब देना ज़रूरी नहीं समझा यह सारी चीज़े होती रही और किसी ने आवाज भी नहीं उचाई देखें बिलकुल इन सवालों का भी जवाब दूँगा लेकिन उससे पहले एक तस्वीर दिखा देता हूँ आप यह देखिए यह exclusive document है यह हमारे पास है कि अवैद रूप से बगैर मांचित कराए यह notice दिया गया था कि आप अवैद रूप से निर्मान कर रहें तीन दुकाने बनाए गई लेकिन तीस दुकाने बन गई किसी ने नहीं रोकी पहला सवाल दूसरा सवाल आप यह देख अवैद बने रहें जिनपर आरोप लग रहें चौदरी विकरांत इस वक्त पोन लाइन पर मौजूद है विकरांत जी यह जो पूरे आरोप लग रहें उसके documents ABP गंगा पर सनुच के पास हमारे सायोगी के पास और हम लगातार दिखा रहे हैं आपका क्या कहना इन सभी आर लेकिन अगर यूज लैंड यूज है वो स्कूल के नाम पर है कि नहीं विकरांच जी नहीं मैडम इसमें यह सा कि यह जो महायोजना महायोजना को प्रोट नहीं था यह अलग से अक्वारिकरांत बदल सकता है इसे कॉमर्शली आप यूज कर सकते हैं यह कहना चाह रहे है हाँ आज यह जी अगराण जी देखे बहुत ज्यादा विशेशक्या नहीं लेकिनित्ता मुझे समझ में आ रहा है कि लैंड तो आपने अवंटन हुआ था उस वक्त आपने यह से कॉम प्लेक्स नई स्कूल भी मेरे सही होगी सनुजभी मेरे साथ है यहां पर नक्षे के सवाल पर मुकर गया विक्रांत फिर से हम ट्राइब करेंगे क्या पता इस बार बताएं कि बिना नक्षे के यह कॉंप्लेक्स बना है या इनके पास नक्षा है अमने खूब बिल्डिंग्स को बड़ी बिल्डिंग्स को गिरते देखा है मेरे अगर उनके पास एक भी पेपर नहीं रहता है तो बुल्डोजर चल जाता है यहाँ पर नक्षे के बिना 30 दुकाने बन करके एक कॉंप्लेक्स आपके सामने है इस सवाल का भी जवाब दे दे विकरांत तो सही रहेगा नक्षा है क्या तमाम नोटिस क्यों आई अगर सब कुछ सही है शुल्क जमा करके विकरांत का यह कहना एक शुल्क जमा करके हमें इस्तमाल करने की इजाज़त प्रशासन से मिल गई है तो यह 3-4 नोटिस की सबाब बताए तीन से तीस दुकाने क्यों बनी और बनी तो इनका नक्षा कहा है विकरांत चौधरी ने अभी फिलाल फोन काट दिया है लेकिन हम समझने की कोशिश करेंगे अगर इस सवाल के भी जवाब दे दे तो फिर बहुत आसान हो जाएगा हम स कि अगर देखे मैं आपको पताता हूं कोई शासान इस तरीके आदेश नहीं दे सकता है यह विकरां चौधरी था क्या कि जब यहां ततकालीन बीसी ने दुस्तिकरण के आदेश दे दिया और उस आदेश को उस आदेश के खिलाब यह कमिशनर के यहां गये और कमिशनर के जब अपील करी तो कमिशनर ने भी उस आदेश को द्वस्तिकरण के आदेश को बरकरा रखा उसके बाद 15 दिन का वक दिया जाता है तो इन्होंने शासन में पुनरिक्षनवाद दायर कर दिया शासन ने इनकी बात को सुना लेकिन शासन ने यह आदेश नहीं दिये शासन यह कहा कि एक बार फिर चौधरी विकरांत को सुना जाए और इस वात को यहां मेरेट ट्रांसफर कर दिया उसी मामले में जो डीम है दीपक मिला वो कारेवाग वीसी का भी उनके पास चार्ज है अब वो यहां इनका पूरा जो पक्ष है वो पूरा पक्ष सुनेंगे पूर अगर इतने आसानी से लैंड यूज के लिए पेपर्स चेंज हो सकते हैं तो मेरेट में इतने सारे बुल्डोजर चले क्या उन लोगों के पास यह पावर नहीं थी को पेपर चेंज करा करके आराम से अपना निर्मान करते रहें शुल्क भर दें कि नहीं स्कूल के बजाए कॉंप्लेक्स चला रहें यह लिजे प्रशासन के लिए शुल्क भरा और काम हो गया इन तबाम चीजों पर अभी भी बड़े सवाल उटते हैं कि आखिरकार मेरेट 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 में ब्रश्टा 4 का महल कॉंप्लेक्स बन करके तयार है जहां मेरेट में कोई बिना नक्षा पास कराए कोई अवैद अतिक्रमण हो तो उस पर बुल्डोजर चलते देरी नहीं लगती लेकिन यहां पर रसूख और पैसा कैसे काम करता है और इसके लिए अब चलिए हम लगातार समाजवादी पार्टी से रती कंसारी विधायक हैं वो हमारे सार्थ एबीप गंगा पर जुड़ें उनसे भी सुनते हैं रतीक जी स्वागत है वीप गंगा पर क्या कहना चाहेंगे आप देखें अगर सब्सकी जाच हो जाएगी तो सैक्लों ऐसे कॉंप्लेक्ट और ऐसे फिल्डिंग लिखनेंगी जो अवे जोग से बनी हुए बीजेपी के लोगी आप इंतजार यह है कि बाबाजी का पूलोजर का बाता है वहाँ पर नेयम कानून किसकित के लिए है विपक् यहां जैसे कोई जम्मा उठाएंगे कि जहां-जहां जैसा आपने कह दिया सैक्डों ऐसे मामले होंगे जहां पर अवैद अतिक्रमण मिलेगा क्या पार्टी की कोई अरे अगर वासाम विरोज करेंगे तो हमारे मकान गिरा देंगे एंकर साहँ मैडम तो आमको लेकर विधान सबब पूरी हवाई उठाएंगे ताकत के साथ आप तो जानती हमारे मकान गिराम ते दुस्मनी क्यों कर रहे हैं अरे रफीक अंशारी जी आप आप विपक्ष मे जो खामिया है गिनवाना आपका काम है हम तो माध्यम है कि आप पहुँचे तो हम आपको दिखाएं और आपसे पूछें जो वारा प्रेटवारा मम को मिला है जो हमारी जन्तर ने दिया है लेके चलग से लेके विदान सबह में पूरी ताकत के साथ आवाज उठाएंगे और बाबाजी ना बुलोजर को मजबूर कर देंगे यार लाने के लिए और इस पॉंपलेस्ट नों गिराने के लिए मैडम यह तो एक छोटी सी बानगी है इस तरीके के तमाम मेरेट के अंदर अवैद कॉम्पलेक्स हो यह जब बिल्डिंग बन रही थी जब आवंटी ठोई थी मेरेट विकास प्रादीकरण के लोग क्या कर रहे थे कही ना कहीं उनकी सहप है बड़े निताओं की सहप है इत इन तिन नोटिस को इगनोर करके यह बड़ा कॉम्पलेक्स हुआ तो भाजपा निता का भ्रष्ट लोग जहां मेरत में एक तीस दुकानों का कॉम्पलेक्स बन करके तयार हो जाता है दोजार उन्नीस का यह कंस्ट्रक्शन है जिसका नक्षा नहीं है जिसे तीन बार नोट बुल्डोजर नहीं चला अभी तक तो ग्राउंड से रिपोर्ट हमारे सायोगी सनुच ने लगातार भेजी सनुशुक्रिया और देखे इस तरीके से चाहे अवैद निर्मान किसी का हो अगर वो इल्लीगल है तो इल्लीगल है अगर बुल्डोजर चल रहा है तो उसे चलन चाहिए बिना नक्षा बिना पेपर के कोई भी अगर कंस्ट्रक्शन तयार है लेकिन ऐसे में क्या रसूख या फिर बीजेपी का तमगा किसी के लिए मददगार है इसलिए ये बड़ी कवरेज हमने आप तक पहुचाई एबीपी गंगा खबर आपकी जवाँ आपकी